Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 8 अप्रैल के Current Affairs. इसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। साथ ही साथ कुछ लोग कहते हैं कि उन्हें वीडियो की पीडीएफ चाहिए या फिर वो टेस्ट देना चाहते हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, वहाँ से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं study ninety one dot co dot in पे। वहाँ पे आपको स्टडी से रिलेटेड ढेर सारे मटेरियल मिल जाएंगे जिनसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्लासेस देख सकते हैं और नोट्स भी देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कल के क्वेश्चन को। कल का हमारा पहला क्वेश्चन था, रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला द्वारा निर्मित ऊर्जा कुशल वेंटिलेटर का नाम क्या है? तो इस वेंटिलेटर का नाम क्या है? जीवन है इस वेंटिलेटर का नाम। एंड इसके पहले मैंने आपको बताया था कि आईआईएससी बेंगलुरु ने प्रोजेक्ट प्राण के तहत एक वेंटिलेटर विकसित किया है। ठीक, चलिए अगला है हमारा, वह राज्य सरकार जिसके द्वारा बच्चों को ऑनलाइन प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए माँ प्रतिभा कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। तो इसका आयोजन किया गया है ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा यूनिसेफ के साथ मिलकर के। इसमें 8 से लेकर के 15 वर्ष के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिनको हमेशा मतलब उनको चैलेंज दिया जाएगा एंड कंप्लीट करने के बाद उन्हें सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे। फिर है हमारा फीफा अंडर 20 महिला विश्व कप का आयोजन प्रस्तावित था, कहाँ पर होना? तो इसको कोस्टा रिका में होना यह प्रस्तावित था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि वह देश जहां पे तीसरी एशियाई युवा खेल प्रतियोगिता 2021 आयोजित की जाएगी। तो 2021 में युवा खेल प्रतियोगिता कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? चाइना में आयोजित किया जाएगा। उसके बाद है हमारा कि किस केंद्र शासित प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्रियों के भत्ते और विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया गया है? तो जम्मू कश्मीर में। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में डोमिसाइल लॉ भी लाया गया है, जिसके तहत 15 साल से जो वहाँ पे रहने वाले लोग होंगे वही वहाँ के स्थायी निवासी माने जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा कि किस राज्य की पुलिस ने अप्रैल 2020 में नेकी की चारपाई अभियान आरंभ किया है? तो इसको शुरू किया गया है उत्तराखंड पुलिस द्वारा। कहाँ पे? हर की पौड़ी, जो आप सभी लोग जानते होंगे हर की पौड़ी के बारे में, वहाँ पे ऐसे लोग जिनके पास राशन कार्ड नहीं है या फिर जिनको किसी भी वजह से राशन नहीं मिल पा रहा है, उनकी हेल्प करने के लिए एक चारपाई पे राशन के कुछ पैकेट्स रखे रहेंगे और लोग आएँ और जिनको भी नीड है वो उठा के ले जा सकते हैं। ओके, अगला है हमारा कि कोरोना वायरस की वजह से किस देश की सरकार ने निजी अस्पतालों का राष्ट्रीयकरण कर दिया है? तो स्पेन की गवर्नमेंट ने निजी अस्पतालों का अब राष्ट्रीयकरण कर दिया है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि मामले कोरोना वायरस के कितनी तेज़ी से फैल रहे हैं और हमारे देश में भी अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट या फिर यूनियन स्टेट जो है वो लोग भी बोल रहे हैं कि हमें क्या करना होगा, हमें पहले से ही तैयार होना पड़ेगा, जिसमें होटल्स हो गए या फिर रेलवे कोच को बना दिया गया है आइसोलेशन वार्ड, तो इस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं। फिर हमारा कि युद्धाभ्यास नेटिव फेरी यूएसए और किस देश के बीच हुआ है? तो यह यूएसए और यूएई के बीच में हुआ है। फिर हमारा कि कोरोना वायरस के बहाने किस देश की संसद के प्रधानमंत्री को हमेशा सत्ता में बने रहने का अधिकार दे दिया गया है? तो हंगरी, हंगरी के जो प्रधानमंत्री होंगे अब वे हमेशा सत्ता में बने रहेंगे जब तक वे खुद ना चाहें हटना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं पहले क्वेश्चन के आज की कि एशियन गेम्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों की पुष्टि करिए। अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा था? एशियाई युवा खेल। तो एशियाई युवा खेल और एशियन गेम एक दूसरे से भिन्न है। यहाँ पे एशियन गेम्स जो है इनका आयोजन कब होगा? इनका आयोजन होगा 2022 में, जबकि एशियाई युवा खेल है ये तीसरा है और एशियाई खेल क्या है ये 19वें नंबर का है। ठीक है, तो इसमें आप बिल्कुल मत कंफ्यूज होइएगा तीसरे युवा एशियाई युवा खेल में और एशियन खेल में। ठीक है, चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे है हमारा पहला कि 19वें एशियाई खेल का आयोजन 10 से 25 सितंबर के मध्य हांगझाऊ चीन में होगा। बिल्कुल सही बात है, इसका आयोजन कहाँ पे होगा? हांगझाऊ चीन में। उसके बाद हमारा वर्ष 2022 में होने वाले 19वें एशियाई खेलों का शुभंकर द स्मार्ट ट्रिपलेट को चुना गया है। शुभंकर आपको पता है कि इस तरह के जो गेम होते हैं उसमें मैस्कॉट या फिर शुभंकर चुना जाता है जो वहाँ के बारे में कुछ चीज़ों को दिखाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं नाइनटीन्थ एशियन गेम्स हांगझाऊ 2022 और यहाँ पे क्या है, ये है शुभंकर जिसे हम लोग इंग्लिश में जानते हैं मैस्कॉट के नाम से। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए एंड बी दोनों सही है, याद रखिएगा। थोड़ा सा जान लेते इसके बारे में। ये कौन डिसाइड करेगा कि शुभंकर क्या होगा? तो इसको डिसाइड किया है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने, ठीक। और इसके साथ साथ इन तीनों का एक नाम है और तीनों एक अलग अलग चीज़ों की तरफ इंडिकेट करते हैं। जैसे पहले कौन सा है? कॉन्ग कॉन्ग, दूसरा है ली आंगजू, तीसरा है चेन चेन। ये तीन रोबोट को चुना गया है, ठीक। तीन रोबोटों में जो कॉन्ग कॉन्ग है ये लियांगजू शहर के पुरातात्विक धरोहरों को दर्शाता है। जबकि लियान लियान ये क्या करता है, पश्चिम झील का प्रतीक है, जिसके कारण इसका नाम लियान लियान रखा गया है, जो कि एक झील है और कमल के फूलों से भरी है। तीसरा रोबोट है चेन चेन, इसमें बीजिंग हांगझो ग्रैंड कैनाल को ये दर्शाता है, तो इसको याद रखिएगा। अब आपको याद होना चाहिए टोक्यो ओलंपिक के बारे में भी कि टोक्यो ओलंपिक को भी पोस्टपोन कर दिया गया है, पैरा ओलंपिक को भी पोस्टपोन कर दिया है। तो टोक्यो ओलंपिक का आयोजन कब से कब तक होना है? 23 जुलाई से 8 अगस्त के बीच 2021 में। जबकि इस समय इसका आयोजन कब होना था? 2020 में होना था, 24 जुलाई से 9 अगस्त के बीच टोक्यो जापान में। और अगला क्वेश्चन भी हमारा टोक्यो ओलंपिक से ही है कि स्पोर्ट्स कोविड नाइन्टीन की वजह से टोक्यो ओलंपिक के लिए फुटबॉलरों की आयु सीमा बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो यहाँ पे जो फुटबॉलर होंगे उनकी आयु सीमा बढ़ा करके 24 साल कर दी गई, क्योंकि आपको पता है स्पोर्ट्स वगैरह में एज का काफ़ी महत्व होता है और चूंकि इसको एक राष्ट्रीय एक ग्लोबल आपदा के रूप में इसको पोस्टपोन किया गया है, तो इस वजह से लोगों को मौका दिया जा रहा है। ठीक, इसका मतलब क्या होगा कि मतलब 1 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे या उसके बाद जन्मे फुटबॉलर ओलंपिक में हिस्सा ले सकेंगे। ठीक है, तो मतलब कि 2021 गेम्स में 24 साल के फुटबॉलर भी हिस्सा ले लेंगे, याद रखिएगा इसको। ओलंपिक फुटबॉल में सिर्फ अंडर 23 खिलाड़ी खेलते हैं, मतलब 23 साल के अंडर के जो लोग होते हैं वे इस गेम में पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस देश के चिड़ियाघर में मादा बाघ को कोरोना वायरस से संक्रमित पाया गया। हालांकि अभी देखा गया था कि इसका ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन है, अभी जानवरों में इसका कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अमेरिका में पाया गया है एक बाघिन को जिसे कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। इस चिड़ियाघर का नाम क्या है? ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर, ब्रॉन्क्स जू। इसमें एक मादा बाघिन को पाया गया है, कोरोना वायरस का टेस्ट किया गया जिसमें उसको पॉजिटिव पाया गया और बाघ में कोरोना वायरस संक्रमित होने का यह पहला मामला है। इसके बाद इस चीज को देखते हुए भारत ने भी एहतियात बरता और central zoo authority of India को कहा कि आप सीसीटीवी के माध्यम से जानवरों की लगातार निगरानी रखें। फिर हमारा कि हाल ही में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन की वजह से उत्पन्न परिस्थितियों के मद्देनजर रखते हुए किस पोर्टल में संशोधन किया है? तो इसका नाम है ई नैम। आपने सुना होगा ई नाम के बारे में, बहुत ही ज़्यादा फेमस था ये। रीज़न ये था कि ये ये जो पोर्टल है ये करता क्या था, किसानों और व्यापारियों के बीच डायरेक्ट कांटेक्ट का पोर्टल था। जान लेते हैं इसके बारे में कि ई नाम व्यापारियों को किसी दूरस्थ स्थान से बोली लगाने तथा किसानों को मोबाइल आधारित भुगतान प्रदान करने की सुविधा प्रदान करता है, जिससे व्यापारियों को मंडियों या बैंकों में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक, अब हुआ क्या है कि संशोधन के पश्चात पोर्टल में जोड़ी गई विशेषताएं कोविड नाइन्टीन से निपटने की दिशा में महत्वपूर्ण साबित होंगी, जो कि इस संकट की घड़ी में किसानों को अपने खेत के पास से बेहतर कीमतों पर अपनी उपज बेचने में मदद प्रदान करेंगी। ठीक, यह कृषि उपज बाजार समिति में कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा और सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखने में मदद करेगा। इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए कि मंडी अनाज, फल और सब्जियों की आपूर्ति श्रृंखला को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और कोविड नाइन्टीन के मद्देनजर रखते हुए ई नाम पोर्टल मंडियों में लोगों के आवागमन को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। जैसे कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि आईसीआईसीआई ने क्या किया है, व्हाट्सएप बैंकिंग स्टार्ट कर दिया है, जिससे लोगों का बैंक में भी आना जाना लगभग कम रहे। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि केंद्रीय कैबिनेट ने 6 अप्रैल 2020 को सांसद निधि के तहत मिलने वाले फंड, जिसे हम लोग जानते हैं लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड, इसको कितने समय के लिए निलंबित करने का फैसला किया है? तो इसको दो साल के लिए निलंबित कर दिया गया है। जो सांसदों को फंड दिया जाता था, क्योंकि अभी हमारे सामने एक बहुत बड़ी आपदा है कोरोना, ठीक, तो इसमें होता क्या था कि सांसदों को हर साल दस-दस करोड़ रुपए की राशि मिलती थी, जिसके तहत उन्हें क्या करना था, उन्हें अपने यहाँ जो भी क्षेत्र है उसका डेवलपमेंट करना था। अभी क्या है कि अब यह रकम नहीं दी जाएगी तो ये जाएगी कहाँ, तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जमा होगा और इससे कोरोना वायरस से लड़ने में इसका यूज किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सांसदों के वेतन में तीस फीसदी कटौती के लिए किस कानून में बदलाव का अध्यादेश कैबिनेट ने 6 अप्रैल 2020 को पास किया है? तो यहाँ पे उन्नीस सौ चौवन संसद सदस्य वेतन भत्ता और पेंशन उन्नीस सौ चौवन में इसको किया गया है। ठीक है, अधिनियम 1954, इसके तहत अब 30% की कटौती की जाएगी और इस अध्यादेश को कैबिनेट ने मंजूरी दे दिया है। संसद सत्र चालू होने पर इसे कानून के रूप में पारित कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, प्रधानमंत्री और मंत्री एक साल तक स्वेच्छा से अपने वेतन का 30% हिस्सा नहीं लेंगे और इस रकम का भी यूज कहाँ पे किया जाएगा, कोरोना वायरस से लड़ने में। नेक्स्ट है हमारा कि भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की नवीनतम रैंकिंग में कितने स्थान पे बरकरार हैं? तो ये दूसरे स्थान पे बरकरार हैं, याद रखिएगा। ठीक, बात आती है कि पहले पे कौन है, तो पहले पे रूस के ओलंपिक चैंपियन हैं गदजीमुराद रशीदोव ये शीर्ष पे हैं, जबकि बजरंग पुनिया कितने पे हैं? सेकंड पे हैं। इन्होंने पैंसठ किलोग्राम वर्ग में अगले साल के टोक्यो ओलंपिक में शीर्ष चार में वरीयता मिलना लगभग तय है, याद रखिएगा। जबकि अगर हम लोग एक व्यक्ति है जिनका नाम है रवि दहिया, इनको बेहद प्रतिस्पर्धी माना जाता है सत्तावन किलोग्राम में, ये कौन से स्थान पे हैं? ये चौथे स्थान पे हैं। अगला हमारा, हाल ही में किस दिवंगत खिलाड़ी को अमेरिका में Naismith memorial basketball of hall of fame में शामिल किया गया है? तो इनके बारे में मैंने आपको बताया था कि जनवरी में एक हेलीकॉप्टर क्रैश में इनकी मौत हो गई थी। इनका नाम क्या है? कोबी ब्रायंट, याद रखिएगा। क्या नाम है इनका? कोबी ब्रायंट। तो कोबी ब्रायंट को और पूर्व अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल महासंघ के महासचिव पैट्रिक बाउमैन दोनों को मरणोपरांत basketball Naismith memorial hall of fame में शामिल किया गया है, ठीक, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा, या नहीं, यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल भी देख लेते हैं कि बास्केटबॉल टीम कोबी ब्रायंट जो है ये वर्ष 2008 के बीजिंग ओलंपिक तथा 2012 के लंदन ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली अमेरिकी बास्केटबॉल टीम के हिस्से में थे। एंड इसके अलावा पैट्रिक बाउमैन का इक्यावन वर्ष की उम्र में ब्यूनस आयर्स, जिसमें 2018 में युवा ओलंपिक खेलों में भाग लेने के दौरान इनको दिल का दौरा पड़ने के कारण इनका निधन हो गया था। अगला हमारा कि कोरोना वायरस की वजह से किस देश के प्रधानमंत्री को 6 अप्रैल 2020 की रात को अस्पताल के आईसीयू में भर्ती करवाया गया। तो मैंने आपको बताया था कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, जिनको 27 मार्च को ही कोरोना से ग्रसित इनको घोषित किया गया था। इनको हालत बिगड़ने की वजह से अस्पताल में भर्ती कराया गया है और अब इनके कार्यभार कौन संभाल रहे हैं? तो विदेश मंत्री डोमिनिक रॉब को इनके लिए डिप्यूट किया गया है, जो इनकी जिम्मेदारी को संभालेंगे। अब बात करते हैं हम लोग ब्रिटेन से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आपको रिसेंटली पढ़ाया था कि दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति कौन है? बॉब बेटन है, जो कि कहाँ से हैं? ब्रिटेन से हैं। अगला है हमारा विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है कब? तो वर्ल्ड हेल्थ डे आयोजित किया जाता है 7 अप्रैल को। रीज़न आप सभी को पता है कि डब्ल्यू एच ओ, जिसे विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य संस्था मानते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका गठन हुआ था 7 अप्रैल 1948 को। इसी दिवस, इसी वजह से 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि इसको कब से शुरू किया गया है वर्ल्ड हेल्थ डे को, तो इसको 1950 से शुरू किया गया है। इस संस्था का मुख्यालय क्या है? स्विट्जरलैंड के जेनेवा शहर में है। और इसका उद्देश्य क्या है? वैश्विक स्वास्थ्य और उससे जुड़ी समस्याओं पर विचार करना। जैसे इस समय वैश्विक स्वास्थ्य में मुद्दा क्या है? इस समय है कोरोना वायरस। तो कोरोना वायरस से बचने के लिए क्या-क्या जो जरूरी प्रिकॉशंस है क्या ले सकते हैं, इस तरह की गाइडलाइन डब्ल्यू एच ओ हमेशा जारी करता है। और इस समय भगवान के रूप में कौन है, डॉक्टर्स हैं। तो टैग लाइन भी विश्व स्वास्थ्य संगठन की कुछ ऐसी ही रखी गई है, सपोर्ट नर्सेस एंड मिडवाइफ्स, ठीक, याद रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.